Hello everyone, welcome to RARA. दोस्तों आज मैं लेकर के आई हूँ मेरा lipstick collection एंड प्लीज दोस्तों इस lipstick collection को देख करके प्लीज आप परेशान मत होइएगा। मेरी सबसे पहली रिक्वेस्ट आपको यही है। और एक और मैं सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ सबसे शुरुआत में ही मेंशन करना चाहती हूँ कि ये एक बहुत ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो है। मैंने स्टार्टिंग में एक lipstick collection वीडियो की थी जब मेरे पास बहुत ज़्यादा lipstick नहीं थी, बट थी एंड मैं लिपस्टिक्स बहुत खरीदती रहती हूँ, तो आ, मैंने मोस्टली जो है लिपस्टिक्स को परचेज ही किया है और ये पी आर we are वाली लिपस्टिक्स नहीं है। और जो भी लिपस्टिक्स मुझे बाहर से आई हैं, लाइक मेरे पास रिव्यू के लिए या फिर मुझे किसी ब्रांड ने भेजी है, वो भी मैं आपको मेंशन करूंगी। जो मैंने परचेज की है वो भी मैं मेंशन करूंगी, because uh, कई बार क्या होता है कि लोग कहते हैं कि आपको फ्री मिला है या फिर आपको तो मिल गया है और आप इसका शो ऑफ कर रहे हो। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो आप में से कोई भी एक भी इंडिविजुअल परेशान नहीं होना चाहिए, मेरी ये आपसे रिक्वेस्ट है। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आए तो मुझे ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा इंस्टाग्राम और फेसबुक पर। उसके अलावा आ, सबसे इम्पोर्टेंट एक और बात है कि आ, आप में से स्पेशली टीनेजर्स जो है अपने आप को बहुत ज़्यादा लाइक हम कई बार जब किसी का कलेक्शन या कोई चीज़ देखते हैं तो हमें लगता है हम भी ले लें, वाओ ये अब तो हम भी ले लें, तुरंत हम सर्च करने लगते हैं ऑनलाइन एंड फिर कार्ट में डालने लगते हैं चीज़ें। जिसकी आपको नीड हो वही लें, क्योंकि ये मेरा काम है, इस वजह से मेरे पास इतनी लिपस्टिक्स हैं। इतनी लिपस्टिक्स तो मैं भी नहीं लगाती हूँ ऑनेस्टली। एंड ये मेकअप लुक एंड जो रिव्यू वगैरह होते हैं, लिप स्वैचेस, उसकी वजह से इतनी लिपस्टिक्स हो गई हैं। एंड आए दिन कोई ना कोई ब्रांड कुछ ना कुछ लॉन्च करता है। आपको पता है मेरे चैनल की स्ट्रेटेजी, न्यू लॉन्च चीज़ें आपको मिलती हैं यहाँ पे, इस वजह से भी मेरे पास लिपस्टिक्स इकट्ठी हो गई हैं। तो चलिए देख लीजिए मेरा lipstick collection बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन प्लीज़ परेशान मत होइएगा। एंड मैं ना बहुत जल्दी आपको मेरे इस रूम का टूर कराऊंगी और मेरा वैनिटी आपको ज़रूर से दिखाऊंगी। तो चलिए दोस्तों, एंड प्लीज़ प्लीज़ परेशान मत होइएगा, चलिए देख लीजिए।
तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपको मेरे lipstick collection में सबसे पहले मेरे जो एवरीडे के जो रनिंग शेड्स हैं जिनको मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ उनके विषय में बात करने वाली हूँ, उन्हें दिखाने वाली हूँ। तो करंट फेवरेट के विषय में बताने वाली हूँ। This is Benetint. यहाँ पर आप देख सकते हो ये बेनिफिट का जो बेनेटिंट है ये ओरिजिनल वाला है and this is so beautiful, क्योंकि ये जो बेनेटिंट है ये लिप्स को नेचुरली पिंक टिंट देता है और बिल्कुल सेकंड स्किन लगते हैं लिप्स। तो बहुत बहुत सही चीज़ है ये। इसका रिव्यू मैंने अभी नहीं किया, बट अभी मैं इसको ट्राई ही कर रही हूँ और जब तक इसे प्रॉपर तरीके से यूज़ नहीं कर लेती इसके विषय में आपको रिव्यू नहीं दूंगी, but it's my favourite now.
यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है Lakme Absolute Brunch Nude shade. ये शेड जो है ये ऑलमोस्ट फिनिश होने को है, आधे से ज़्यादा इस्तेमाल कर चुकी हूँ मैं इसे, तो मैंने इसको वापस रीपर्चेज किया है। एंड यही मैं बोलना चाहूँगी कि यहाँ पर आप ये देख सकते हैं ये रखा हुआ है, ये शेड बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा है। और मैं आपको सबसे पहले मेरे रिकमेंडेशंस जो है वो बता रही हूँ कि आप कौन कौन से lipstick ले सकते हैं या आपको ज़रूर लेने चाहिए मेरे अकॉर्डिंग। तो मैंने आपको ये जो ब्रंच न्यूड है सबसे पहली lipstick जो है आपको रेकमेंड कर रही हूँ अगर आप लेना चाहते हैं। और ये नायका पे आपको ना ढाई सौ रुपये तक के डिस्काउंट पे मिल जाती है। इसी का अनदर शेड है ऑर्किड पिंक, और ये जो शेड है ये ब्राइड्स के लिए बहुत अच्छा है, आप देख सकते हो। Same Lakme Absolute Matte Ultimate का ये भी मैं आपको रेकमेंड करती हूँ। इसके आप कोई भी शेड ले लो अपने स्किन टोन के अकॉर्डिंग, सभी ऑसम है। ये वाला कलेक्शन ही बहुत ज़्यादा ऑसम है। इसके बाद आप देख सकते हैं Colorbar की ये मिनी लिपस्टिक्स, ये तीनों मेरी करंट फेवरेट हो गई हैं। इनके शेड आप देख लीजिए, इंडियन स्किन टोन पर ये तीनों शेड्स बहुत कमाल के लगेंगे और ये बहुत ज़्यादा प्यारी हैं एंड इन्हें मैंने रिसेंटली लिया था। इसके बाद ये निक्स प्रोफेशनल मेकअप की सॉफ्ट मैट lipcrème जो lipstick है eight M L product quantity के साथ, ये है लियोन शेड एंड ये मुझे नायका इवेंट में मिली थी और इसका शेड हर एक स्किन टोन को इतना कॉम्प्लीमेंट करता है। लियोन जो शेड है इसमें बहुत सारे शेड आते हैं और मैं इसमें और शेड्स परचेज करना चाहती हूँ, बट करंटली इस पे डिस्काउंट नहीं चल रहा। तो वो इवेंट वाली वीडियो भी अगर आप देखना चाहते हैं तो RARA चैनल पर अपलोडेड है, चेक कर लीजिएगा। सो नेचुरल्स की तरफ से मेरे पास आई थी ये लिपस्टिक्स एंड सो नेचुरल्स की जो lipstick है ये मेड इन इंडिया lipstick है। इसमें ये जो दो पाउडर मैट शेड है, मुदिता और घनी, मुदिता न्यूड शेड है आप देख पा रहे हैं और घनी जो है रेड शेड है। ये बिल्कुल मैक रूबी वू का ड्यूप है। तो ये दोनों lipstick अगर आपने नहीं ट्राई की हैं तो आपको ये दोनों ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। एंड I think इसका प्राइस एट हंड्रेड है, बट वहाँ पे भी ten to twenty percent off sometimes run करता रहता है उनकी वेबसाइट पे। तो ये लिपस्टिक्स भी बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। ये है मसाबा बाय नायका कलेक्शन से रॉर एंड बज के लिए, ये दोनों शेड बहुत औसम है। इन दोनों लिपस्टिक्स के शेड आप देख सकते हो, एक पिंक टोन पे है, एक ब्राउन टोन पे है एंड ये एवरीडे के लिए, पार्टी के लिए कमाल के लग्जरी शेड्स हैं और ये ना बहुत अफोर्डेबल प्राइस पे मिल जाते हैं। ये साढ़े तीन सौ रुपये के अंदर मिल जाती है डिस्काउंट पे। वैसे इसका प्राइस छः सौ रुपये है और इसके सारे शेड्स के लिप स्वैचेस मैंने किए थे, मैंने इसको जब ये लॉन्च हुई थी तब परचेज किया था। मैक की ये बहुत ब्यूटीफुल शेड्स, एक तो देख रहे हैं आप मैक रूबी वू, दूसरा है वर्क वर्क वर्क, और ये दोनों जो lipcolor हैं इनको मैंने आ, एक तो मुझे परचेजिंग पे बिल्कुल फ्री मिली थी और मैंने नायका से I think studio fix लिया था तब, और मैक रूबी वू को मैंने रीपर्चेज किया है because मेरी पहली वाली जो lipstick थी वो एक्चुअली खो गई है। और यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ शेड्स, तो ये जो है राइट साइड में आप देख पा रहे हैं ये है MAC Ruby Woo and this is work work work, आप यहाँ पर चेक कर लीजिए। तो ये जो दोनों lipstick हैं इनकी बुलेट आप चेक कर लो, ये दोनों पाउडर मैट ही हैं, लेकिन एक इंटेंस रेड कलर है और एक जो है वो टिंटेड रेड कलर देती है। इसी के साथ में आपको मैं दिखा दूं क्लिनिक एंड एस्टे लॉडर की ये जो दो lipstick है, ये mini lipstick मुझे एक्चुअली कॉम्प्लीमेंट्री परचेजिंग पे मिली थी। लाइक like, मैंने क्लिनिक से काफ़ी स्किन केयर लिया था और एस्टे लॉडर से भी। तो ये दोनों लिप कलर्स बहुत बहुत अमेजिंग हैं एंड आप यहाँ पर इनके दोनों के शेड देख सकते हो, एक पीची कोरल शेड है और एक है पिंक। तो ये दोनों बहुत अमेजिंग है। आप जब भी क्लिनिक से कुछ तीन हज़ार से ऊपर का लेते हो तो ये lipstick मिल जाती हैं। पैक की ये जो स्वीट सेंसेशन lipcrème है ना, ये velvet bold intense and matte finish के साथ में आती हैं और ये तीनों शेड जो हैं slay queen and dolled up और कैंडेड, ये तीनों शेड बहुत अच्छे हैं। एक ब्राउन है, एक पीच है और एक है पिंक कलर। इसके फोर सेवेंटी फाइव प्राइस है, लेकिन ये भी डिस्काउंट पे समटाइम्स मिल जाती है। एंड ये lipcrème बहुत औसम है अगर आपको अपने लिप्स वेलवेटी चाहिए तो। और इस तरीके का इनका एप्लीकेटर आता है। अब मैं बात करने वाली हूँ नायका मोल्टन मैट lipstick की एंड ये मेरी मोस्ट फेवरेट इसलिए है, जो शेड ब्लेयर आप देख रहे हैं, रशेल एंड ब्लेयर, इसमें ब्लेयर शेड मैं आपको हर किसी को रेकमेंड करूंगी क्योंकि ये शेड अगर आप एक बार ले लोगे आपके लिप्स पे बहुत ज़्यादा पिगमेंटेशन नहीं आएगा, लेकिन आपको लगेगा कि लिप्स बहुत नेचुरली बहुत खूबसूरती से पिंक हो गए हैं और वही चाहिए होता है हमें, बिल्कुल नेचुरल मेकअप, बिल्कुल फ्लॉलेस ब्लेंडेड मेकअप। सो ये मैं आपको ज़रूर रेकमेंड करूंगी, आप ट्राई करके देखिएगा। इनका एप्लीकेटर बहुत कमाल का है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इंटेंस लिप पेंट है colour jolt matte Maybelline New York से एंड ये है shade number four and five and ये दो शेड बहुत औसम है, न्यूड और डार्क रेडिश कलर के, लेकिन अगर आप इनको मिक्स करके लगाओगे तो आपको बेहद खूबसूरत कोरल शेड मिलेगा। यहाँ पर आप इनके एप्लीकेटर देख लीजिए, बहुत बहुत स्मूथ तरीके से lipstick अप्लाई हो जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं Lakme nine to five natural lipstick and Lakme nine to five primer plus matte lipstick के शेड हैं soft nude, blush pink and rosy Sunday. So ये तीन शेड्स बहुत अच्छे हैं, रनिंग शेड्स हैं एवरीडे के लिए। लाइक like ये शेड आप ऑफिस वगैरह लगा कर जाओगे तो आपकी lipstick बहुत लॉन्ग लास्टिंग है, प्लस ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट करते हैं स्किन को। ये तीन ऐसे शेड हैं जो आपके पास ज़रूर होने चाहिए, स्पेशली इनके न्यूड शेड।
नाउ अब मैं दिखाने वाली हूँ Colorbar cream touch lipstick और ये जो शेड आप देख रहे हैं ये है dreamy pink and nude shade है इन्फैचुएशन। इसमें मैं आपको शेड इन्फैचुएशन ज़रूर रेकमेंड करूंगी। ये एस पी एफ फिफ्टीन के साथ में आती है lipstick. This is so luxury lipstick and so affordable और ये ना बहुत बहुत अच्छी लगती है लिप्स पर। तो ये जो शेड है ना इन्फैचुएशन, मैं आपको ज़रूर से रेकमेंड करूंगी, आप ट्राई करके देखिएगा। एक्चुअली ये बिल्कुल सेलिब्रिटी टाइप का शेड है, कुछ इस तरीके की दिखती हैं। ये Colorbar की सिंफुल मैट lipstick collection से एक शेड है न्यूड शेड और इसका नाम है स्ट्रिप्ड। सिक्सटीन नंबर है इसका एंड मैं आपको इसकी बुलेट दिखाती हूँ एक मिनट। सो, ये मैंने काफ़ी यूज़ की है एंड ये lipstick बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है, बहुत ज़्यादा। शेड देख सकते हैं आप, बिल्कुल बहुत ज़्यादा इंडियन स्किन टोन को कॉम्प्लीमेंट करता है ये शेड। इसके बाद ये है Colorbar की जो लिमिटेड एडिशन आया था मून वॉकर lipstick एंड ये ट्विंकल शेड है और ये शेड मैं आपको दिखाऊं, ये भी सेम न्यूड कलर है बट ये आ, बहुत ज़्यादा you know wheatish skin tone पे अच्छा लगता है। Lakme nine to five weightless matte mousse lip and cheek colour जो है इसका एक शेड मेरे पास है, ये scarlet plum and this shade is bomb. ये जो ऐसा शेड है जिसको बस हल्का सा फिंगर पे लेके और लिप्स पे अप्लाई कर लो एंड ये पूरे दिन रहती है लिप्स पे, बहुत अच्छी है ये। पता है इसके मुझे और शेड्स परचेज करने हैं बट अभी इन पे करंटली डिस्काउंट नहीं आ रहा है। एवरी डे के लिए टी एस कॉस्मेटिक्स की ये lipstick है, इसका नाम है रोज़ मिल्क एंड ये शेड बहुत प्रिटी है। ये बिल्कुल मैट सॉरी मैक का जो मेहर शेड है ना बिल्कुल वैसा सा ही है, ऑलमोस्ट उसका ड्यूप है। तो ये मैं आपको ज़रूर बोलूँगी आप ट्राई कर लीजिएगा। ये फोर हंड्रेड रुपीज़ की ही lipstick है। शुगर मेटल मैट से एक शेड है सोतेरिया, दूसरा है एरिन और ये जो दोनों शेड है ना ये बहुत खूबसूरत हैं। लाइक ये lipstick बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग है पर ये ग्यारह बारह सौ रुपये एम आर पी पे आती है एंड इसे मैंने जब ये लॉन्च हुई थी तब इसके चार शेड लिए थे एंड उनमें से ये दो शेड बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, एक रेड और एक न्यूड कलर। इस तरीके के जो शेड होते हैं वो स्किन पर बहुत खिलते हैं। तो मैंने मेरे आपको रोज़ाना वाले फेवरेट शेड दिखा दिए, लाइक इनको मैं पार्टी में भी लगा लेती हूँ, इनको मैं आ, मतलब मोस्टली इन्हीं शेड्स को लगाती हूँ। अब मैं आपको मेरी बाकी लिपस्टिक्स दिखा देती हूँ जल्दी जल्दी दोस्तों, और आप इनके ना डिटेल रिव्यू लिप स्वैचेस मेरे चैनल पर जाकर के चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बहुत ज़्यादा शुगर के लिपस्टिक्स हैं और ये जो मेरे पास शुगर की तरफ से आए थे वो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो सबसे पहले ये टेन शेड्स आप यहाँ पर देख लीजिए। ये शुगर मैट अटैक जो ट्रांसफर प्रूफ लिपस्टिक्स थी उसके टेन शेड्स हैं। इनमें से आपको लिप स्वैचेस मेरे चैनल पर देखने को मिल जाएंगे। ये काफ़ी अच्छी लॉन्ग लास्टिंग बुलेट lipstick है जो कि ट्रांसफ़र प्रूफ में चेंज हो जाती है। और ये जो टेन लिपस्टिक्स हैं इनके शेड आप यहाँ देख सकते हो, ये कितने अमेजिंग है। इसमें ब्राउन है, रेड है, पिंक है, मोव है। तो ये टेन शेड्स बहुत बहुत ऑसम हैं। इसका आप जो लिप स्वैचेस हैं वो मेरे चैनल पर जाकर के अभी चेक कर सकते हैं। ये है शुगर के matte as hell lip crayon और ये लिप क्रेयॉन मेरे पास आए थे शुगर की तरफ से जब ये न्यू लॉन्च हुए थे। इसके कुछ शेड एक्सटेंशन लॉन्च हुए थे एंड इनका मैं आपको शेड दिखा देती हूँ। वैसे तो मैंने लिप स्वैचेस दिखाए हैं आपको, वैसे तो मैं आपको दिखा दूँ कि इसमें जो ये शेड यहाँ पर बना हुआ है ठीक इसी तरीके से शेड्स जो हैं वो आ, होते हैं दोस्तों। आप यहाँ देख सकते हैं बुलेट भी, और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि शुगर के जो ये lipcolor है जिसमें मेटल मैट lipcolor है एंड ये है शुगर का lip colour nothing else matter long wear lipstick. इसका शेड ये कोरलिश शेड है। सो बेसिकली ये लिपस्टिक्स काफ़ी अच्छी हैं अगर आप ट्राई करना चाहो, लेकिन जब मैं तो यही सलाह दूंगी कि जब आपको डिस्काउंट पे मिले तभी लीजिए। और आप देख सकते हैं मेरे lipstick collection में नायका के ये दो लिप ग्लॉस भी हैं, जिसमें एक पिंक मैट कलर में है, मैटी लिप ग्लॉस है एंड दूसरा है शाइनी। सो बेसिकली ये लिप ग्लॉस मैंने ज़्यादा यूज़ नहीं किए इसलिए मैं रेकमेंड नहीं करूँगी। ये जो चार lipstick हैं ये फोकलेयर की तरफ से मेरे पास आई थी एंड ये ओके ओके शेड्स हैं, लाइक बहुत पिगमेंटेड हैं, ट्रांसफ़र ट्रांसफ़र भी नहीं होते, काफ़ी रुकता है lipcolor लिप्स पे, लेकिन uh, मतलब मैं नहीं रेकमेंड करूँगी आपको। शुगर की click me up velvet lipstick जो है ये काफ़ी खूबसूरत शेड है, ज़ीरो थ्री फॉक्सी, ये शेड आप ट्राई करके देखिएगा। एन वाई बे की तरफ से मेरे पास ये लिप क्रेयॉन आए थे पर्पल की तरफ से एंड ये लिप क्रेयॉन हंड्रेड रुपीज़ का एक है। ये जो शेड आप देख रहे हैं ना बहुत प्रिटी है ये ये शेड्स आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं एंड जिन्हें अफोर्डेबल lipstick चाहिए उनके लिए ये अच्छा ऑप्शन है। लैक्मे की ये बहुत खूबसूरत लिप ग्लॉस हैं जो कि दो सौ रुपये की प्राइस में आते हैं। ये nude colour, pink colour and red colour. इसमें मैं आपको इसका जो न्यूड कलर है ये ज़रूर रेकमेंड करूंगी। This is awesome lip gloss. और ये दो शेड है मेरे पास एन वाई बे मोल एन वाई बे की जो ये लिप क्रेयॉन है, melts matte lip crayon and ये दोनों भी काफ़ी अच्छे शेड हैं। यहाँ आप देख रहे हैं ये है नायका mini lipsticks और ये मैट टच lipstick है नायका की। आ, और ये मैं आपको एक चीज़ बताऊं, इसके ना सारे शेड्स बहुत औसम है। इसमें न्यूड्स हैं, मोव है, पिंक है, ब्राउन है, रेड्स हैं। सो, I love this collection actually. आपने इसका जो कंप्लीट लिप स्वैच वीडियो है वो ज़रूर देखा होगा, इंडिविजुअल भी मैंने किया है और पार्टीशन में भी किया है ताकि आपको पता चल सके। तो ये शेड्स मैं आपको ज़रूर बोलूँगी, इसमें से आप दो तीन शेड ज़रूर ट्राई करिएगा, इंडिविजुअल रिव्यू देख लीजिएगा मेरे चैनल पर। तो आपको मैंने ना ये खोल करके दिखाए हैं, आप यहाँ देख सकते हो सारे के सारे शेड। और इसमें से अगर मैं आपको पर्सनली रेकमेंड करूँगी ना तो सबसे पहले मैं न्यूड शेड ही इसके रेकमेंड करूँगी। एंड सबसे पहले शेड मैं रेकमेंड करूँगी ट्वेल्व एम, ये बहुत प्यारा न्यूडिश पीची शेड है। उसके साथ ही मैं आपको सजेस्ट करने वाली हूँ फोर्टी एट एम, जो कि मेरा फेवरेट न्यूड शेड है lipstick का। एंड मुझे न्यूड lipstick ज़्यादा अच्छी लगती है, लेकिन अगर आपको रेड में जाना है तो मैं आपको फिर रेकमेंड करूँगी, ये थोड़ा पॉपी रेड है, zero one M this one, जो कि पिंकिश लग रहा है आपको हल्का सा। एंड अगर आपको बहुत बहुत ज़्यादा लाइट न्यूड कलर की lipstick चाहिए तो go for fifty M shade. आप इनके बड़े पैक भी ले सकते हो। एंड I think ये three nine nine M R P पे आती है बड़ी, थ्री नाइन नाइन या फिर फोर फिफ्टी ऐसे ही कुछ इसका प्राइस है। तो आप समझ सकते हो कि lipstick collection दिखाने में कितनी मेहनत लगती है, बट कोई ना दोस्तों, आपके लिए कुछ भी। और यहाँ पर आप देखिए इसके डार्क शेड्स मुझे ऐसे उतने पसंद नहीं है जितने मुझे लाइट कलर्स इसके अच्छे लगते हैं। तो आप यहाँ पर ये सारी की सारी जो बुलेट lipstick है, नायका मिनी मैट lipstick, ये देख सकते हैं। ये एक lipstick I think दो सौ रुपये तक की आ जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं नायका की ये लिक्विड lipstick है मिनी, और इसमें मैंने टेन शेड्स लिए थे एंड जिसमें से एक जो है शेड नंबर नेम था, शेड नेम था मिष्टी, वो मैंने अपनी सिस्टर इन लॉ को दे दिया था। एंड ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है जो कलेक्शन है इसके mini lipsticks के जो शेड हैं, क्योंकि ये रोज़ाना के लिए अच्छे हैं। पिंक हैं, रेड्स हैं, इसमें ब्राउन कलर है, पीच है, तो ये बहुत अच्छी और अफोर्डेबल lipstick पड़ जाती है। तो ये भी आप ट्राई कर सकते हो एक दो। सबसे पहले मैं आपको शेड महारानी ट्राई करने को बोलूँगी। ये जो दो खूबसूरत वाइन लिप टिंट देख रहे हैं ना, ये इन कलर के हैं, ढाई सौ रुपए का आ जाता है। एंड ये लिपस्टिक्स बहुत खूबसूरत हैं। शेड नेम आप यहाँ पढ़ सकते हैं। एक्सट्रीम पिगमेंटेशन के साथ ये लिप टिंट आता है, ट्रांसफर प्रूफ लिप टिंट है ये। स्टे क्वर्की की बैरस लिक्विड lipstick, ये मुझे पर्पल ने भेजी थी एंड ये शेड बहुत अच्छा है, अफोर्डेबल प्राइस में मिल जाती है। सो ये ठीक ठीक lipstick है। मसाबा बाय नायका की ये जो लिपस्टिक्स हैं ना, ये काफ़ी अच्छी हैं और एक lipstick की कीमत फाइव नाइन नाइन रुपीज़ है। वैसे तो इसके सारे शेड्स का कलेक्शन काफ़ी अच्छा है, बट फिर भी आप इसमें अगर ट्राई करना चाहते हो तो ट्राई कर सकते हैं femme fatale and cool guy, और फेस पाम भी अच्छी है, नींबू पानी डस्की स्किन के लिए ठीक रहेगी, बट मैंने आपको इसमें ऑलरेडी दो सजेस्ट कर दी हैं। तो इनके शेड्स भी मैं आपको ओपन करके दिखा रही हूँ एंड ये लिपस्टिक्स बहुत खूबसूरत हैं और अगर आपने इसका कलेक्शन ट्राई नहीं किया then you should try दोस्तों। ये बहुत बहुत अमेजिंग लिप कलर्स हैं क्योंकि ना इनको आप टचअप कर सकते हो इजीली और ये लिप्स को बहुत ड्राई नहीं करती। लोटस के ये जो पेंट पॉट हैं पिंक एंड ऑरेंज, ये भी कमाल के हैं और आप ये देख सकते हैं ये बिल्कुल ट्रांसफर प्रूफ में चेंज हो जाते हैं और इसे as as an eyeliner भी लगा सकते हैं। ब्लू हेवन की ये जो लिक्विड लिपस्टिक्स हैं ये मैंने ली थी, एलिगेंस मैट lipcolor हैं ये एंड ये बहुत अफोर्डेबल प्राइस पे आती हैं, बट इसके शेड्स बहुत कमाल के हैं, आप देख पा रहे हैं। इन सब के लिप स्वैचेस मिलेंगे आपको मेरे चैनल पर। फेसेस अल्टिम प्रो के ये दो लिप क्रेयॉन बहुत अच्छे हैं, यहाँ आप कलर देख सकते हैं। इसका जो शेड है ना मिडनाइट रोज, ये आप ज़रूर ट्राई करिएगा। लैक्मे का ये मैट रेवोल्यूशन लिप कलर्स के चार शेड बहुत कमाल के हैं, चारों मैं आपको हाईली रेकमेंड करती हूँ। आपको जो शेड पसंद आए आप वो ले लीजिए इस कलेक्शन का, because this collection is also good. वैसे मैं इसका blushing red and mauve mania suggest करूंगी। A S M R artistry की तरफ से मेरे पास ये दो lipstick आई थी और ये एक lipstick फोर्टी डॉलर की है, यानी कि काफ़ी काफ़ी एक्सपेंसिव है ये। अब आप खुद ही लगा सकते हो कि लगभग तीन हज़ार रुपए की ये एक lipstick है and this shades, oh my god. यहाँ पर आप lipstick देख सकते हैं, बहुत खूबसूरत nude colour and red colour. और यहाँ पर आप नायका की ये बुलेट लिपस्टिक्स देख रहे हैं, शेड मैं आपको दिखा देती हूँ, Razia Noor twenty four M and twenty four M. Nykaa के परचेजिंग पे मुझे ये मिली थी प्रेलिन कुकी, शेड नेम बिल्कुल डिक्टो है और नंबर भी डिक्टो है, ब्रांड भी डिक्टो है और मिली भी ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट थी। लेकिन मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहती हूँ, मैंने आपको बोला तो था ही कि यस ये एक lipstick ग्लॉसी है एंड एक lipstick मैट है। Oh my god, I don't know, आप मेरा ये कंफ्यूजन दूर करिएगा, क्या नायका में सेम नंबर में दो कलेक्शन आए थे ग्लॉसी और मैट? क्योंकि मैं आपको यहाँ पर हाथ पे इसका शेड का जो आ, जो स्वैच है वो दिखा रही हूँ। ऊपर जो है वो ग्लॉसी वाला है एंड ये आप मैट देख रहे हैं दूसरा वाला। मुझे नहीं मालूम, मैं आपको वापस से एक बार इसका स्वैच दिखा देती हूँ। सबसे पहले मैं लेटेस्ट जो मुझे रिसीव हुआ है उसको दिखा देती हूँ, because ये तो बहुत इंटरेस्टिंग सी चीज़ हो गई एंड lipstick इतनी सारी है इसलिए ध्यान नहीं दिया। सो, ये lipstick मैंने मैट जो है इसको स्वैच किया है एंड वन मिनट, अब मैं ये जो ग्लॉसी वाली है ना इसको करती हूँ। सो, एक मिनट, सो, आप दोनों का जो फॉर्मूला है वो बिल्कुल चेंज है, यहाँ पर देख सकते हो। एक में गोल्ड शिमर है और एक बिल्कुल मैट है दोस्तों, आप खुद देख लो। तो भाई सोच समझ के लेना, आप अगर मैट मंगा रहे हो ग्लॉसी आ जाए तो आपको दिक्कत हो जाएगी फिर, इसलिए मैंने ये आपकी कंफ्यूजन दूर कर दी। बट मैं अगर आपको रेकमेंड करूंगी विंटर में ग्लॉसी एंड समर में मैट सजेस्ट करूंगी। यहाँ देखिए ये डार्क वाला जो है ये है शेड रजिया, ये है शेड नूर। तो आप शेड रजिया ट्राई करिएगा, ये ज़्यादा अच्छा कॉम्प्लीमेंट करेगा लिप्स पे। यहाँ आप देख रहे हैं ये है टी एस कॉस्मेटिक्स की लिपस्टिक्स। ये जो शेड है ना hazelnut and red colour है यहाँ पर, रेड वेलवेट, ये मैं आपको ज़रूर सजेस्ट करूंगी। आप क्लियरली देख पा रहे हैं। सो ये लिपस्टिक्स भी काफ़ी अच्छी हैं। इनके कंप्लीट लिप स्वैच वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। मेरे lipstick collection में आप यहाँ पर देख सकते हो ये दो बॉक्स जो आपको दिखाई दे रहे हैं, ये एक्चुअली पेन के बॉक्स है। मैंने पार्कर के पेन लिए थे, उसमें जब ये खाली हो गया तो मैंने इसमें मिनी लिपस्टिक्स रख दी हैं। ये मैंने जस्ट हर्ब की lipstick ली थी और ये सोल ट्री की lipstick मुझे कॉम्प्लीमेंट्री मिली थी। तो ये lipstick मैं ट्राई कर रही हूँ, मुझे खास अच्छी नहीं लगी है जस्ट हर्ब वाली। एंड जो mini lipsticks हैं जो ये फाइव नाइन नाइन की पूरी आती हैं, बट अभी भी और ट्राई कर रही हूँ, देखती हूँ क्या मुझे ये और सही लगती हैं तो इसके विषय में बताऊंगी। बाकी सो नेचुरल्स की ये लिपस्टिक्स काफ़ी अच्छी हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं ये लैक्मे की कुशन मैट लिपस्टिक्स, और इसमें से मैं अगर आपको सजेस्ट करूं कलेक्शन के ये तीन से, जो शेड हैं ये ज़्यादा अच्छे हैं, C M one, C N two and C P three. अगर आपने लैक्मे मैट रेवोल्यूशन का सॉफ्ट न्यूड शेड ट्राई नहीं किया then you should try this. इसकी बुलेट आप यहाँ देख सकते हो, ये कितना खूबसूरत न्यूड कलर है। मेरे कलेक्शन में ये डार्लिंग इजाबेला की लिपस्टिक्स भी हैं जो मेरे पास I think purple की तरफ से आई थी, रिमेम्बर नहीं है मुझे, बट ये भी ठीक ही हैं। और इसका मैं bold brown royalty three shade suggest करूंगी, यहाँ आप देख सकते हैं। ये है पर्पल की लिपस्टिक्स एंड इस तरीके से ये तीन शेड मेरे पास यहाँ पर हैं और ये काफ़ी अच्छी लॉन्ग लास्टिंग lipstick है। तीनों के शेड आप यहाँ देख सकते हो, बट मैं अगर आपको इसमें सजेस्ट करूंगी ये है shade four A M partner, ये ज़्यादा अच्छा lipcolor है। और यहाँ देख सकते हैं लोटस मेकअप की मेरे पास काफ़ी लिपस्टिक्स थी, लेकिन मैंने आ, आ, ये गिफ्ट कर दी थी। एंड ये शेड जो है फ्लर्टी पिंक मैं आपको सजेस्ट करूंगी, यहाँ पर आप पिंक कलर देख सकते हैं। शेड रोज स्पेल भी अच्छा है, बट फ्लर्टी पिंक बहुत नेचुरल पिंक कलर देता है। बायोटिक की ये तीन लिपस्टिक्स हैं और तीनों मैंने न्यू लॉन्च पे ली थी, लेकिन इसकी ना इसका मैं ना रानी शेड सजेस्ट करूंगी star kissed moist matte lipstick collection से, because ये lipcolor बहुत बहुत अमेजिंग है। सो नेचुरल्स की ये दो lipstick और है, पिंक शेड है मेहर एंड माया, इसमें आप मेहर यूज कर सकते हैं।
यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ स्टे क्वर्की पर्पल एंड नायका की लिक्विड lipstick है। इनकी पैकेजिंग ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम है स्टे क्वर्की एंड नायका की, लेकिन यहाँ पर शेड है मिष्टी एंड कुड़ी, और मिष्टी और कुड़ी शेड जो है ये काफ़ी ब्यूटीफुल है और स्टे क्वर्की के भी शेड्स हैं। तो इनके आप लिप स्वैच देख सकते हैं एंड इनको अगर आपको लेना है तो आप मेरे चैनल पर lipstick वीडियो देख करके आ, समझ सकते हैं और फिर ले सकते हैं। ये नायका की मेटालिक lipstick है एंड पिंक शेड है इसका और शेड नेम है कांट बी टैम्ड और ये शेड काफ़ी प्रिटी है, बहुत ही शाइनी पिंक शेड आता है लिप्स पर। और यहाँ आप देख सकते हैं Colorbar की कुछ न्यूडिट lipcolor से तीन न्यूड शेड है, Colorbar मैट टच lipstick है, Colorbar की सिंफुल मैट lipstick है और Colorbar की ये यहाँ पर आप देख सकते हैं most affordable price two nine nine वाली जो दो lipstick हैं। सो बेसिकली इसमें ये सारे शेड बहुत अच्छे हैं। आपको मेरे चैनल पर जाकर के इनके इंडिविजुअल रिव्यू देखने पड़ेंगे because ये शेड्स बहुत अमेजिंग है। मैं आपको सारे ही रेकमेंड करूंगी, लाइक आप इसमें से कोई भी एक चुन सकते हैं। वैसे तो मैं आपको बेस्ट बता ही चुकी हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं शुगर की मेटल मैट लिक्विड lipstick और इसके तो चारों शेड ही आग हैं बिल्कुल। आप कोई भी ले लीजिए, बहुत कमाल के हैं। जीरो एट ले लीजिए, सबसे पहले मैं आपको रेकमेंड करूंगी जीरो एट शेड। एंड अगर आपको ब्राइडल के लिए लेना है तो वन जीरो में मोसा ट्राई करना चाहिए। इसी के साथ आप यहाँ देख सकते हैं दोस्तों ये सारे लिक्विड लिपस्टिक्स जो मैंने यहाँ पर रख रखे हैं, पर्पल के हैं, लैक्मे, Colorbar एंड यहाँ मेबेलिन न्यूयॉर्क से ये आप मैट क्रश देख सकते हैं from Matte Look, Focallure and Colour Essence, Darling Isabella. So ये लिक्विड लिपस्टिक्स जो है इतनी सारी मैंने यहाँ इसलिए रखी हैं ताकि मैं आपको बता सकूं कि मेरा फेवरेट कौन है। मेरे फेवरेट हैं ये ये लैक्मे एंड Colorbar मेरे फेवरेट हैं, तो आप इनमें से ट्राई कर सकते हो। इनके लिप स्वैचेस आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। और आप देख सकते हैं मेरे lipstick collection में कुछ एलेटीन के लिपस्टिक्स भी हैं जो कि कलर पॉप सिल्क lipstick है और कलर बूस्ट लिपस्टिक्स है, तो इनके लिप स्वैचेस भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं ये है शुगर का लिप प्राइमर, Colorbar का lip crayon shade number fourteen and purple का लिप क्रेयॉन, और ये है lip gradation pink two from Maybelline New York. तो ये चारों मस्ट have हैं। ये देख सकते हैं मेबलिन के lipcolor, जिसमें से मैं आपको सजेस्ट करूंगी स्मोकिंग रेड। यहाँ पर इनके विषय में डिटेल है, बट मैं आपको सबसे पहले स्मोकिंग रेड सजेस्ट करूंगी। अगर आपने ये ट्राई नहीं किया then आपने Red lipstick ज़रूर से आपका कलेक्शन अधूरा है। जो शेड आप देख रहे हैं इसमें बीच में जो शेड है ये है smoking red, you should try this. कुछ लिपस्टिक्स आप यहाँ देख रहे हैं, ये है N Y Bae runway argan lipsticks and ये लिपस्टिक्स में से मैं आपको कौन सा सजेस्ट करूंगी, Stage wear, this is awesome shade. Colorbar की लिमिटेड एडिशन lipsticks यहाँ पर आप देख रहे हैं glitter me all collection and ये फील the rain collection से, ये दोनों मेरी फेवरेट हैं। और एक lipstick में हाईलाइटर भी है, lipstick यहाँ देख सकते हैं और हाईलाइटर ये है। And this is feel the rain collection. यहाँ पर आपको कुछ lipstick दिखेंगी। This is from Sugar, Revlon, L'Oreal, Maybelline, Faces, star star struck. और तो ये जो lipsticks है इनमें से मैं सबसे पहले ये सजेस्ट करूंगी। ये जो lipstick है ऐसा लगता है जैसे आपने जब लगा ली तो गुलाब की पंखुड़ी लगा ली हो होठों पर, बहुत खूबसूरत कलर आता है ये। ये मैंने जयपुर ट्रिप पे लगाई थी एंड वहाँ की पिक्चर्स जब भी मैं अपलोड करती हूँ इंस्टाग्राम पे पूछते ज़रूर हैं कि आपने कौन सा lipcolor लगाया है। सो ध्यान दीजिए, मैंने यही लगाया था। तीन सौ छियालीस शेड नंबर है, ध्यान रखिएगा लॉरियल का। एंड ये lipstick का shade name I think Scarlet something है, बट I love this. जो दो लिप शेड्स हैं ये इजाबेला डार्लिंग इजाबेला के शेड हैं। इसमें मैं शेड नंबर ट्वेल्व आपको सजेस्ट करूंगी, पॉइज पिंक रॉयल्टी। ये पिंक कलर ज़्यादा अच्छा है बट आप ये वाला भी ट्राई कर सकते हो। इसका ये I think Merlot royalty करके शेड नेम है, but this is also nice. आप देख सकते हैं मेरी कुछ लैक्मे की lipstick और हैं जो मैंने सजेस्ट की हैं। उसके अलावा ये अलग अलग कलेक्शन, अलग अलग वेरिएंट है और ये सारे शेड्स कमाल के हैं। आप इनमें से कोई भी शेड ले लो, आपको बिल्कुल पछतावा नहीं होगा क्योंकि मैंने बहुत चुन करके शेड परचेज किए थे और इनके रिव्यू आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। यहाँ आप देख सकते हैं एलेटीन के कुछ लिप क्रेयॉन हैं जिनमें से आप कोई भी ले लीजिए, अफोर्डेबल प्राइस के हैं, आपको जो कलर अच्छा लगे। वैसे अगर मेरी रिकमेंडेशन लेनी है तो बिल्कुल आप मेरे चैनल पर इसके लिप स्वैच रिव्यू वीडियो देख लीजिए। ये आप देख सकते हैं पैक रेट्रो मैट के mini lipstick में से मैंने पिंक शेड लिया था एंड ये बहुत अमेजिंग थे, बट अभी ये करंटली थोड़े ड्राई हो गए हैं तो मैं ये रेकमेंड नहीं करूँगी। ये कॉस्टली था सेट जो था। यहाँ पर कुछ अतरंगी lipstick है मेरे पास, जैसे कि ये ब्लैक कलर की है निकाके की, निक्स का लिप बटर है और किस ब्यूटी की ये कलर चेंजिंग जेल lipstick है। इधर ये कलर चेंजिंग जेल lipsticks हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं दो ये मेरे पास बाहर से आई थी। और ये मोस्ट ब्यूटीफुल lipstick एक मेरे पास कोरिया से आई थी, I I don't know, याद नहीं है मुझे, बट हाँ शायद पी आर में ही आई थी। तो ये lipsticks भी ठीक हैं बट मैं इनमें से कोई रेकमेंड नहीं करूँगी। और ये कुछ mini lipsticks की किट हैं जो मैंने ली थी एंड ये आ, अच्छी हैं, बट मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप खूब सारी mini lipstick लेने के बजाय एक बढ़िया अच्छी टिकाऊ और लॉन्ग लास्टिंग lipstick लें, वही सही है। ये देख सकते हैं आप इस तरीके से ये mini lipsticks हैं एंड एक lipstick चार सौ रुपये की किट है एक, लेकिन ये डिस्काउंट पे दो सौ रुपये में मिल जाती है। बट मैं आपको ये रेकमेंड नहीं करूँगी क्योंकि इनको कैरी करना बड़ी मुश्किल हो जाती है। या तो आप इसके लिए पोटली कैरी करो या मिनी पाउच कैरी करो, बट मैं सजेस्ट करूँगी कि आप एक अच्छी mini lipstick ले सकते हो किसी ढंग के ब्रांड से। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये मेरा जो करंट lipstick collection है ये मैं आपको दिखा रही हूँ। एंड ये लिपस्टिक्स यहाँ पर आपको कुछ nude lipsticks दिख रही हैं, साथ ही आपको रेड्स, पिंक, मोव और यहाँ पर सारे ब्राइट शेड्स दिख रहे हैं। एंड मैंने जो मेरे फेवरेट लिपस्टिक्स आपको सजेस्ट किए थे ये भी आपको दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने मेरी फेवरेट लिपस्टिक्स को सजा लिया है। और कुछ लिपस्टिक्स मेरे हैंड बैग में रहती हैं, कुछ मेरे ड्रेसिंग टेबल पर रहती है और कुछ जो है मैं पाउचेज में रखती हूँ, वो मैंने नहीं निकाले हैं because वो लिपस्टिक्स निकालो फिर बार बार वहीं पे रखो, इस वजह से मैं आपको सिर्फ यही दिखा रही हूँ अभी। और मैं मेरे बैग वाले लिपस्टिक्स जो है उनका बाद में वीडियो किसी दिन शेयर कर दूंगी। तो आप यहाँ देख सकते हो मोस्टली मैं मिनी और कुछ छोटी छोटी लिपस्टिक्स ही कैरी करती हूँ ट्रैवल में। एंड कुछ लिपस्टिक्स जो मैंने दो दो बार परचेज की है, लाइक रीपरचेज किया है उनको, तो आप यहाँ देख सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा जो ये lipstick collection है ये अच्छा लगा होगा। और मैंने वैसे तो कोशिश की आपको डिटेल में बताने की, लेकिन फिर भी अगर आपको इनके वीडियो देखने हैं, इंडिविजुअल रिव्यू देखना है, प्लीज़ जाइए चेक करिए। और ये जो सेक्शन आप यहाँ पर देख रहे हैं ना, एक्चुअली इतना भी नहीं लग पाता है एक साल में, ये सच है, बट मेरा काम है, इस वजह से आ, मैं आपको ये सब दिखा रही हूँ। एंड क्योंकि जब रूम टूर कराऊंगी तो आपको बताऊंगी बिफोर एंड आफ्टर का मैंने कुछ पिक्चर रिकॉर्ड किया हुआ है, तो आपको पता चलेगा कि मेरे रूम में कितनी भसड़ फैली रहती थी, इतना सामान इधर उधर फैला रहता है। इसको तरीके से लगाने के बाद ही आपको दिखा पाऊंगी, वरना तो बहुत ही ख़राब बात होगी, सब गंदा गंदा दिखा दिया तो। आप यहाँ देख सकते हैं ये सब mini lipstick से लेकर के यहाँ पर लास्ट में मैंने nude लिपस्टिक्स को सजाया है ताकि मैं पैटर्न से उठा सकूँ। इधर रेड्स हैं और यहाँ पर पिंक आपको दिखेंगी और यहाँ पर आपको मेरे फेवरेट सारे शेड मिलेंगे। ये रेड्स हैं जो कि डीप डार्क रेड हैं, ये पीच शेड है और यहाँ पर आपको कुछ बहुत ही ब्राइट एंड bridal shade मिलेंगे। सो, उम्मीद करती हूँ आप मेरे इंस्टाग्राम पर ज़रूर जाएंगे, वहाँ मेरी पिक्चर्स लाइक करेंगे और मेरी वीडियोस को देखेंगे। आई जी टी वी वीडियोस को नहीं फॉलो किया है तो कर लीजिएगा प्लीज़ दोस्तों, बहुत मेहनत लगती है। एंड प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे सभी चैनल्स को। Indian youtuber RARA Channel पर मेरी कुछ वीडियोस जो है ना डिले हो गई थी, तो वो मैंने आज अपलोड कर दी हैं, आप जाइए और चेक कर लीजिए। So thank you so much, बहुत सारा प्यार आप सभी को और बहुत बड़े बड़े गिव अवे अब मैं आपके लिए अनाउंस करने वाली हूँ। एंड प्लीज़ बिल्कुल चिंता मत करिएगा, आपकी चीज़ें आप तक ज़रूर पहुँचेंगी। मुझे इंस्टाग्राम पे डी एम कर दीजिएगा अपना एड्रेस, जिसका भी मैं नाम अनाउंस करूँ। फिफ्टींथ फेब को मेरा बर्थडे है ना, तो उसी दिन मैं सोच रही हूँ सारे गिव अवे के जो विनर हैं उनके नाम एक साथ निकाल दूँ, अच्छा लग जाएगा मुझे भी और उम्मीद करती हूँ आपको भी अच्छा लगेगा। So thank you so much दोस्तों, बहुत सारा प्यार, बहुत सारी ब्लेसिंग्स आपको, आपकी फैमिली को मेरी तरफ से। नया साल आपके लिए बहुत खुशियों भरा हो। और अगर आपको इनमें से लेनी हो तो मेरी रिकमेंडेशंस पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, आपको बिल्कुल पछतावा नहीं होगा। ये सेक्शन कमाल का है, ट्रस्ट मी कमाल का है। जो मैंने रेकमेंड की है ना, आप उनको अगर लोगे तो आपको बिल्कुल पछतावा नहीं होगा। और अगर एक ही lipstick लेनी है आंख बंद करके, you should try this brunch nude shade and try this Nykaa molten matte lip colour, and आप निक्स सॉफ्ट क्रीम भी ट्राई कर सकते हो। चलिए हो गई बहुत सारी बातें, bye bye, thank you so much. और लिप बाम कलेक्शन वीडियो देख लीजिएगा, और इसके बाद मैं ना फाउंडेशन कलेक्शन लेकर के आ रही हूँ, वो भी आपको दिखाऊंगी। बाय। एंड रूम टूर बहुत जल्दी कराऊंगी, बहुत जल्दी। Thank you.